Project K के बारे में सुना है? ये एक फिल्म है जो हमारे इंडिया में बन रही है, जो सैन डिएगो के कॉमिक कॉन इवेंट में अनाउंस की जाएगी। वैसे Project K इस आने वाली फिल्म का ओरिजिनल नाम Project K नहीं होने वाला, वो कुछ और ही होगा, वही जो अनाउंस किया जाएगा कॉमिक कॉन में। और एट the same time यानी अनाउंसमेंट के साथ साथ हो सकता है कि फिल्म की एक झलक भी रिवील की जाए। लेकिन ऐसी क्या खास बात है इस आने वाले फिल्म में कि इसकी अनाउंसमेंट कॉमिक कॉन में होने वाली है, वो भी 20 जुलाई को, जो प्रॉबेबली हमारे यहाँ 21 जुलाई को देखा जा सकता है या 20 जुलाई को ही रात के 11 बजे के करीब। वैसे माइंड it, India से ये पहली मूवी होगी जो कॉमिक कॉन में अनाउंस की जाएगी और इसका स्टार कास्ट भी बहुत बड़ा है, like Prabhas and Deepika Padukone in lead role, और साथ ही बहुत इंपॉर्टेंट रोल में होंगे Kamal Hasan, Amitabh Bachchan, दिशा पटानी। वो इंपॉर्टेंट है कि नहीं मेरे को नहीं पता, लेकिन शायद उनका रोल इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ये भी रूमर्स है कि इसमें राणा डग्गुबती और डुलकर सलमान का भी कैमियो हो सकता है। ऊपर से वीएफएक्स हेवी और साथ में वही कैमरा यूज किया जाएगा जो आरआरआर के वक्त भी यूज हुआ था, अरी अलेक्सा, अगेन जिसको मेकर्स ने अपने एक शॉट के दरमियान टीज करके दिखाया था। तो नो डाउट इतने बड़े-बड़े कलाकार और वीएफएक्स और इक्विपमेंट के चलते इंडिया में बनी इस फिल्म का बजट 600 करोड़ का होगा, जो इंडिया में बनी one of the heavy budget expensive movie होगी। वैसे आधे से ज्यादा पैसे तो कास्ट पर उड़ जाएगा। एनीवेज, अपने को क्या, पिक्चर अच्छी लगी तो हम भी उड़ा देंगे थोड़ा सा पैसा। लेकिन जैसा दावा किया जा रहा है मेकर्स के थ्रू कि ये फिल्म Indian Cinema को चेंज करके रख देगी, क्योंकि Indian Cinema में ऐसा सिनेमैटिक एक्सपीरियंस शायद पहली बार देखने को मिलेगा, ऐसा कहा जा रहा है, जो आदि पुरुष के वक्त भी कहा जा रहा था। और सिनेमैटिक एक्सपीरियंस में हमें क्या दिखाया गया, सैफ अली खान को नंगा पुंगा सांपों के साथ मसाज करते हुए। एनीवेज, फोकस करते हैं Project K पर। तो कुछ एक दो साल पहले इन्होंने एक रील अपलोड की थी कि they are hiring actors, models, martial artist, dancer, और उसके नीचे टाइटल में लिखा था be the face of future. तो वहां ये एक्चुअल में क्लैरिफाई होता है कि कहानी फ्यूचर से रिलेटेड होगी। मतलब हो सकता है कि कहानी आज से 50, 100 या इवन 500 साल बाद की भी हो, जिसमें फ्यूचरिस्टिक वेपन्स और फ्यूचरिस्टिक सूट्स भी देखने को मिलेंगे, जो ये प्रूव करते हैं कि मूवी का थीम सुपर हीरो जॉनरा से भी मिलता जुलता होगा। Science Fiction स्टोरी के साथ साथ इसमें ऐसे कैरेक्टर्स होंगे जिनके पास अपने अपने सूट्स होंगे, जिसका Making वीडियो भी आपको यूट्यूब पर आराम से मिल जाएगा। लेकिन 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 कुछ रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म का टॉपिक इंडियन Mythology और पौराणिक कहानियों से जुड़ा हुआ होगा, एंड मे बी इस फिल्म का नाम Project K नहीं, के से काल चक्र हो सकता है। आई I mean mean, ऐसी स्पेकुलेशन लगाई जा रही है, जहां Mythology को फ्यूचर के कॉन्सेप्ट के साथ मिक्स किया जाएगा और एक प्योरली सुपर फिक्शनल स्टोरी आपके सामने रखी जाएगी। और काल चक्र यानी इंग्लिश में बोले तो the wheel of time से एक वीडियो पर मेरी नजर गई जो Project K के मेकर्स ने ही बहुत पहले अपलोड किया था। अब वो व्हील एग्जैक्टली क्या है और किस पर्पस के लिए यूज होगा ये तो नहीं पता, बट ये लोग मूवी में मेहनत कितनी कर रहे हैं वो जरूर दिख रहा है। और शायद काल चक्र का मीनिंग ये भी हो कि फ्यूचर और Mythology को एक सर्कल में दिखाया जाए। आई I mean mean, जो घटनाएं पास्ट में घटी हुई है वैसे ही कुछ घटनाएं फ्यूचर में भी हो, जो रिसेंबल करती हो Mythology से या हमारी पौराणिक कथाओं से, या इवन फ्यूचर और पास्ट को माइथोलॉजिकल कनेक्शन के साथ शोकेस भी किया जा सकता है। कुछ रूमर्स ऐसे भी निकल कर आ रहे हैं कि इसका कनेक्शन महाभारत से हो सकता है, क्योंकि यहाँ Amitabh Bachchan सर का रोल इंस्पायर्ड होगा अश्वत्थामा से और Prabhas का रोल इंस्पायर्ड होगा लॉर्ड कृष्णा से। And because of that Project K में के का मतलब लोग कृष्णा या कलयुग के विष्णु के अवतार Kalki ऐसा निकाल रहे हैं। इवन कोई कह रहा है कि के का मतलब कर्ण भी हो सकता है। अब अगर प्रेडिक्शन करे तो के से कवच कुंडल हो सकता है जो कर्ण के पास थे, जिससे शायद पृथ्वी को विनाश से बचाया जा सके, जिसे फ्यूचर वाले Prabhas ढूँढने निकलेंगे और पास्ट में चले जाएंगे महाभारत एरा में। हो सकता है, मे बी पॉसिबल है। See it's just a prediction, कुछ भी हो सकता है जब तक कोई टीजर ट्रेलर सामने नहीं आता। कोई इसे प्रोजेक्ट कलयुग भी बुला रहा है क्योंकि पोस्टर से कहानी पोस्ट अपोकैलिप्टिक कहानी लग रही है। आई I mean mean, संसार का विनाश होने के बाद या विनाश होने के दौर की भी ये कहानी हो सकती है। किसी का कहना है कि Project K अगर मॉडर्न डे एडाप्टेशन है महाभारत का, तो के का मतलब कुरुक्षेत्र भी हो सकता है, क्योंकि महाभारत की मेन लड़ाई कुरुक्षेत्र में ही लड़ी गई थी। बट कुछ लोग एज यूजुअल मजे लेने में भी लगे हुए हैं कि के का मतलब खर्चा हो सकता है, 600 करोड़ का अननेसेसरी खर्चा, कच्चा बादाम हो सकता है, के फॉर किलविश हो सकता है, के फॉर कांड हो सकता है, के फॉर क क क क किरण हो सकता है, या फिर के फॉर कचरा आदि पुरुष की तरह। लेकिन ये मूवी आदि पुरुष की तरह निकल गई ना भाई साहब, तो फैंस का दिल टूटेगा वो अलग, बट साथ ही साथ इंडियन इंडस्ट्री से कुछ नया देखने की उम्मीदें भी खत्म हो जाएगी। बट ये सारी स्पेकुलेशंस थी, थियोरीज थी। 20 जुलाई का वेट करते हैं, टीजर ट्रेलर या कोई ग्लिम्स आने देते हैं, उसके बाद जो भी सामने आता है उस पर भी वीडियो आ जाएगा। ये फिल्म 12 जनवरी 2024 में आएगी, मतलब अभी भी उनके पास आराम से पोस्ट प्रोडक्शन वर्क के लिए 5 महीने पूरे पूरे है। बाकी आपकी क्या राय है Project K को लेकर, मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।